TarkBollywood Channel Me Aapka Swagat Hai. दोस्तों, आप इस चैनल पर नए हो तो सो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर, comment और सब्सक्राइब जरूर करें। Dosto Aaj Hum Aapko Video Me NiravModi के घर के बारे में जानकारी देंगे। दोस्तों, नीरव मोदी का जन्म जामनगर, गुजरात में हुआ था, परंतु उनकी परवरिश एंटवर्प, बेल्जियम में हुई। उसका परिवार कई पीढ़ियों से हीरो के कारोबार में रहा है। 2010 में स्थापित Nirav Modi global diamond jewellery house का संस्थापक नीरव मोदी है। उसकी इस कंपनी का मुख्यालय मुंबई में है। नीरव मोदी की मुंबई, दिल्ली, जयपुर, अलीबाग और सूरत में कई संपत्तियां हैं, जिसकी कीमत करीब 1400 करोड़ की होती है। मुंबई के वर्ली में समुद्र महल नामक बिल्डिंग में नीरव मोदी के छह अपार्टमेंट है। प्रत्येक अपार्टमेंट की कीमत करीब 100 करोड़ रुपए है। रिदम हाउस मुंबई के आइकॉनिक म्यूजिक स्टोर के रूप में जाना जाता है। यह दक्षिणी मुंबई में है, जहां से मंत्रालय, ताजमहल होटल जैसी फेमस बिल्डिंग कुछ मीटर की दूरी पर है। इस प्रॉपर्टी को नीरव मोदी ने 2017 में 32 करोड़ रुपए में खरीदा था। यह स्टोर 3500 वर्ग फीट में बना हुआ है। पेडर रोड पर एक प्रॉपर्टी, ब्रीच कैंडी रोड पर एक फ्लैट और ओपेरा हाउस में तीन फ्लैट है। मुंबई, जयपुर, सूरत में फोर स्टार डायमंड कंपनी के नाम से ऑफिसें हैं, जबकि दिल्ली के पॉश इलाकों में कई प्रॉपर्टियां हैं। मुंबई के बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में आलीशान ऑफिस है और महाराष्ट्र के अलीबाग के तट पर एक आलीशान बीच विला है। 2010 में नीरव मोदी ने नई दिल्ली की डिफेंस कॉलोनी में डिजाइनर हीरो की स्टोर शुरू की थी। उसके बाद मुंबई के कालाघोड़ा में भी उसकी शाखा खोली। इसके बाद दुनिया भर की प्रमुख जगहों में उसने सत्रह स्टोर और खोले। नीरव मोदी की तुलना कभी-कभी लॉरेंस ग्रेब से भी की जाती है, जिन्होंने हाई एंड हीरे बाजार में इसी तरह ही अपना ब्रांड नाम बनाया था। दोस्तों, वीडियो में दी हुई जानकारी रोचक लगे तो सो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, comment और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।